तिल्लीक अन्टोन मेंटेर ब्रार स्क्वेरे पूनो राष्ट्रियों मर्जादायाज चीफ अब डिफन्स टाफ जेनरेल विपिन रावातो तार्स्त्री मधुलेका रावातेर शेश्क्रिप्तो शंपन्नो हबे तादेर देहो किन्तु इतिमध्धी मरोदेहो पूछे गिये बाष्ब्भावंत शेखाने शाही तो रोय छे मरोदेहो एबुग शकाल एगार होटा थे के रावातेर मरोदेहो शाही ताख भेतार वाष्ब्ब्हावंत तीन नमबर काम्राज मार्गे शारे बारवलटा पोरजन्तो श्रुधा जानाते पार्वेन स्धारम मानुष् शेखाने शेखाने के इंतु ब्रिगेडिया लिडरेड देहो शेखाने शाइतों छीलो एबोंग शॉकुलेई उन्तिम स्रुद्धा जानान एबोंग की छुक खोनेर मोध्धेई शेश्क्रित्तों स्वंपोन नहोबे पाशा पाशी दूटी जाएगा चो भी आपनारा देख है कि क्या ये प्रोसीजर्स हैं क्या ये तरीके हैं मगर हमें आगे बढ़ना है हम यहां रुक नहीं सकते मगर ये मत सोचे कि हम परवार को पीछे छोड़ जाएंगे परवार को भी आगे लेके साथ में चलेंगे किसी को पीछे नहीं छोड़ा जाएगा उनकी यादों को ब परकरार रखा जाएगा और उनकी शहादत को भी याद किया जाएगा हमेशा के लिए अब देखे इस समय विपिन रावत के घर पर जनरल विपिन रावत के घर पर अंतिन शर्धान जली देने के लिए गिरीमन्ती हमेशा पहुच चुके हैं अब से कुछ देर पहले जब जनरल विपिन रावत और उनकी पतनी मद्विलिका रावत के पार्थिव देर को जब उनके आवास पर सरकारी आवास पर लाया गया तो उसी वक्त दस मुश्किल से 5-6 मिनिट के अंतर पर गिरीमन्ती अमेशा यहाँ पहुचे हैं गिरीमन्ती इंतियार कर रहे थे कि जनरल विपिन रावत और उनकी पतनी का पार्थिव देया पहुचे और वो वहाँ पर पहुचें उनको अंतिम शद्धांजली देने और देखे पर्सों जब यह दुरगटना हुई और उसके बाद दुरगटना के बाद जब संसद भवन में था तो हमारी गिरीमन्ती अमेशा से मुलाकात हुई और उस बादशीत में गिरीमन्ती हमेशा बहुत ज़्यादा दुखी थे और उनके साथ जो पिछले 3-4 सालों में जो इंटरेक्शन था गिरीमन्ती बनने के बाद से लगाता जो इंटरेक्शन हुआ जनरल विपिन रावत से उस दौरान उन्होंने पाया कि जनरल विपिन बेहदी जवाज साहसी ऑफिसर हैं। और इस बात को जो आदम साहस के धनी होते हैं लेकिन दूर दरशी सेना को और देश को जब आपातकाल होता है तो वो अलक खड़ा कर देते हैं एक लंबी लकीर खीश देते हैं, जो आने वाले सालों में उस लकीर को देखकर, उस धारन को देखकर तमाम सेनिक और सेननायक शीखते हैं। कर दो कि कर दो कर सकती है